Hello students, welcome back to my channel जिसका नाम है study with shivam sir. आज हम आपके लिए फिर एक नया टॉपिक लेके आए हैं, जिसका नाम है weekly current affairs. आज इस टॉपिक में हम बात करेंगे वीकली जो current affairs हुई हैं उनके क्वेश्चंस की, लेकिन यहाँ पे आज हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात नहीं करेंगे, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस टाइप के थ्रू आपके एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको दिखाए थे, 25 क्वेश्चन या 26 क्वेश्चंस नियर अबाउट थे, इस आपको बहुत हेल्प मिली होगी, लेकिन आज हम सब्जेक्टिव की बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा टॉपिक। टॉपिक हमारा weekly current affairs. इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है, Prime Minister Narendra Modi released 11 volumes of manuscript with commentaries by 21 scholars on shlokas of Srimad Bhagavad Gita at his residence. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने आवास पर श्रीमद् भगवद गीता के श्लोकों पर 21 विद्वानों की टिप्पणियों वाली पांडुलिपि के 11 खंडों का विमोचन किया था। कहाँ पर किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने? अपने आवास पर। किसके श्लोकों का? श्रीमद् भगवद गीता के श्लोकों का। किनके, कितने विद्वानों के सामने? 21 विद्वानों की टिप्पणियों वाली पांडुलिपि के 11 खंडों का विमोचन किया था। कितने खंडों का विमोचन किया था? तो इसका आंसर हो जाए 11 खंडों का विमोचन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Adani Green Energy said its arm Adani Wind Energy Kutch 3 Limited has commissioned a 100 megawatt wind power plant located at Kutch in Gujarat. ये पावर प्लांट कहाँ लोकेटेड है? कच्छ में। और कच्छ कहाँ है? गुजरात में। अडानी ग्रीन एनर्जी, ग्रीन एनर्जी ने कहा है कि उसकी इकाई Adani wind energy Kutch 3 limited ने गुजरात के कच्छ में 100 मेगावाट का पवन ऊर्जा संयंत्र चालू किया है। कितने मेगावाट का? 100 मेगावाट का। कहाँ किया है? गुजरात के कच्छ में। किसने किया है? अडानी ग्रीन एनर्जी ने किया है। तो यहाँ से तीन चार क्वेश्चंस आ सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, Danish teenager Clara Tauson clinched her first career title in style, beating Victoria Golubic 6-4, 6-1 to win the Lyon Open without dropping a set after coming through two qualifying rounds. Qualifying के दो राउंड से लेकर आखिर तक एक भी सेट नहीं गंवाने वाली डेनमार्क की किशोरी क्लारा टॉसन ने विक्टोरिया गोलुबिच को 6-4, 6-1 से हराकर लियोन ओपन टूर्नामेंट का खिताब जीता। कौन सा खिताब जीता? लियोन ओपन टूर्नामेंट का खिताब जीता। ये उनके कैरियर का कौन सा खिताब था? पहला खिताब इन्होंने जीता अपने कैरियर का। कौन सा? लियोन ओपन टूर्नामेंट का खिताब जीता है। और किस को हराया है? विक्टोरिया गोलुबिच को। एक किशोरी क्लारा टॉसन कहाँ की रहने वाली है? तो हो जाएगा डेनमार्क की।
कितने राउंड से लेके दो राउंड से लेके आखिर तक एक भी सेट नहीं गंवाने वाली डेनमार्क की किशोरी क्लारा टॉसन ने विक्टोरिया गोलबिच को छह फोर छह एक से हराकर लियोन ओपन टूर का खिताब जीता। यह उनके कैरियर का पहला खिताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Tokyo bound Indian wrestler Bajrang Punia, इनका नाम आप सुना होगा, अपने भारतीय हैं। Pulled off a two-pointer in the last 30 seconds of the gold medal bout to defend his title at the Matteo Pellicone Ranking Series event, a result that pushed him back to world number one rank. Tokyo Olympic की तैयारियों में लगे भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया। कौन से पहलवान हैं? भारतीय पहलवान बजरंग पुनिया। आखिरी तीस सेकंड में, आखिरी तीस सेकंड में दो अंक बनाकर माटियो पेलिकॉन रैंकिंग कुश्ती सीरीज में, कौन सी सीरीज है? माटियो पेलिकॉन रैंकिंग कुश्ती सीरीज में स्वर्ण पदक जीता है। कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीतकर अपने खिताब का बचाव किया, जिससे उन्होंने अपने वजन वर्ग में फिर से नंबर एक रैंकिंग हासिल कर ली है। कौन सी रैंकिंग हासिल कर ली है? नंबर एक की रैंकिंग हासिल कर ली है। किसने? बजरंग पुनिया ने। कौन सा मेडल जीता है? तो आंसर हो जाएगा स्वर्ण पदक। कौन सी सीरीज थी कुश्ती सीरीज? माटियो पेलिकॉन रैंकिंग कुश्ती सीरीज। यहाँ से भी चार पांच क्वेश्चन। कौन सा ओलंपिक था? टोक्यो ओलंपिक की तैयारियों में लगे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Haryana police won the Indian foil competition while Indian Navy clinched the paired tent pegging event at the National Equestrian Tent Pegging Championship. Haryana police और भारतीय नौसेना ने राष्ट्रीय इक्वेस्ट्रियन टेंट पेगिंग चैंपियनशिप में क्रमशः इंडियन फॉइल और पेयर्ड टेंट पेगिंग इवेंट में जीत हासिल कर स्वर्ण पदक जीता है। किसने? हरियाणा पुलिस और भारतीय नौसेना ने राष्ट्रीय इक्वेस्ट्रियन टेंट पेगिंग चैंपियनशिप में क्रमशः इंडियन फॉइल और पेयर्ड टेंट पेगिंग इवेंट में जीत हासिल कर स्वर्ण पदक जीता। कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the design for a sculpture of an early 20th century Sikh fighter pilot, cricketer and golfer from Oxford University has been approved for a new memorial to be erected in the England port city of Southampton in memory of all Indians who fought in the World Wars. England के बंदरगाह शहर साउथहैम्पटन, कहाँ का? इंग्लैंड की बंदरगाह शहर का नाम क्या है? साउथहैम्पटन। में विश्व युद्धों में जो विश्व युद्ध हुए थे उसमें लड़े सभी भारतीयों की याद में, जो विश्व युद्ध में सभी भारतीय लड़े थे उनकी याद में बनाए जा रहे नए स्मारक में, उनकी याद में एक नया स्मारक बनाया जा रहा है। बीसवीं सदी के शुरुआती दौर, जो बीसवीं सदी हुई थी वहां पे हमारे जो वर्ल्ड वॉर हुए थे तो उसके शुरुआती दौर के लड़ाकू विमान के सिख पायलट थे, लड़ाकू विमान थे हमारे, उसके सिख पायलट थे हरदित सिंह मलिक। हरदित सिंह मलिक की लगाई जाने वाली मूर्ति के डिजाइन को मंजूरी दे दी गई है।
उनकी याद में एक लड़ाकू विमान के थे सिख पायलट, कौन? पायलट हरदीप सिंह मलिक। उनकी याद में एक मूर्ति बनाई जा रही है, तो उसकी मंजूरी दे दी गई कि ये मूर्ति यहाँ पे बनाई, कहाँ बनाई जाएगी? साउथ हैम्पटन में। साउथ हैम्पटन कहाँ पर है? इंग्लैंड के नाम है। कौन? साउथ हैम्पटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, The Delhi Sikh Gurdwara Management Committee, the Delhi Sikh Gurdwara Management Committee launched India's biggest kidney dialysis facility, launched India's biggest kidney dialysis facility at the Gurdwara Bangla Sahib, Bangla Sahib complex. Delhi Sikh Gurdwara Prabandhak committee ने, दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने बंगला साहिब परिसर में, बंगला साहिब परिसर में भारत की सबसे बड़ी गुर्दा डायलिसिस सेवा की शुरुआत की है। भारत की सबसे बड़ी गुर्दा डायलिसिस सेवा की शुरुआत की है। दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने गुरुद्वारा बंगला साहिब परिसर में भारत की सबसे बड़ी दुर्गा डायलिसिस सेवा की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, The first Indian woman to conquer world's highest summit, Mount Everest, Bachendri Pal, will lead a 10th member team of women aged above 50 in a 5-month long expedition from eastern to western Himalaya, beginning in May. विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी माउंट एवरेस्ट, कौन सी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है विश्व की? माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली देश की पहली महिला पर्वतारोही बछेंद्री पाल, देश की पहली महिला पर्वतारोही बछेंद्री पाल मई से शुरू होने वाले, कब से शुरू हो रही है? मई से शुरू होने वाले पांच महीने के लंबे हिमालय पर्वतारोहण अभियान में पचास साल से अधिक उम्र की, पचास साल से अधिक उम्र की दस महिलाओं के दल का नेतृत्व करेंगी। कितनी उम्र से ज्यादा है? अधिक उम्र से, पचास साल से अधिक उम्र की दस महिलाओं के नेतृत्व करेंगी। कौन करेगी इसका नेतृत्व? महिला, पहली महिला पर्वतारोही बचेंद्री किस चोटी को फतेह करेंगी? तो माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली है। और कितना समय इनको लगेगा? पांच महीने का लंबा अंतराल लगेगा। कब से ये यात्रा शुरू हो रही है? मई से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Former President the late APJ Abdul Kalam's elder brother Mohammad Muthu Miran Marakkayar का निधन, डाइड, ही वाज 104। पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के बड़े भाई मोहम्मद मुथु मिरान मरकैयर का निधन हो गया। वह 104 साल के थे। अब ये कौन है मुथु मिरान मरकैयर? तो इनके ब-, ये को किसके बड़े भाई थे? पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के बड़े भाई थे। और इनका किस वर्ष में निधन हो गया? 104 वर्ष में निधन हो गया। आप पूछ सकते हैं किस एपीजे अब्दुल कलाम के किस भाई का निधन हो गया, तो आंसर हो जाएगा मुथु मिरान मरकैयर। वो कितने साल के थे? 104 साल के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Former Rajasthan governor Anshuman Singh passed away at the age of 86। राजस्थान के पूर्व राज्यपाल अंशुमान सिंह का 86 वर्ष की आयु में निधन, लखनऊ में निधन हो गया। तो किस गवर्नर का निधन हो गया पूर्व राज्यपाल का? तो उनका नाम हो जाएगा अंशुमान सिंह। वो कहाँ के निवासी थे, कहाँ के राज्यपाल थे? तो राजस्थान के पूर्व राज्यपाल थे। किस सन में उनका निधन हुआ, किस कितने साल के वर्ष की उम्र में उनका निधन हुआ? तो 86 वर्ष की उम्र में निधन हुआ। कहाँ पर उनका निधन हुआ? तो लखनऊ में उनका निधन हो गया। यहाँ से चार पांच क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Prime Minister Narendra Modi inaugurated Maitri Setu built over Feni River between India and Bangladesh via video conferencing. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारत और बांग्लादेश के बीच फेनी नदी पर बने मैत्री सेतु का उद्घाटन किया है। किसने उद्घाटन किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। इसके थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस नदी पर बने पुल का? तो फेनी नदी पर बना है। कौन सा सेतु बना है? मैत्री सेतु बना है। किन दो देशों के बीच बना है? तो आंसर हो जाएगा भारत और बांग्लादेश। तो यहाँ से चार पांच क्वेश्चंस पुट अप हो सकते हैं, इसलिए इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ISRO has completed the development of a synthetic aperture radar capable of producing extremely high resolution images for a joint Earth observation satellite mission with the US Space Agency NASA. पृथ्वी के संयुक्त रूप से अवलोकन के उपग्रह अभियान के वास्ते इसरो ने अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी इसरो ने अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा के साथ मिलकर, दो एजेंसी मिली, एक भारत की इसरो का एजेंसी और अमेरिका की नासा एजेंसी, मिलकर सिंथेटिक अपर्चर रडार के निर्माण का कार्य पूरा कर लिया। किसका कार्य पूरा कर लिया है? सिंथेटिक अपर्चर रडार का कार्य निर्माण का कार्य पूरा कर लिया है। किन दो कंपनियों ने? एक इसरो थी और दूसरी कौन थी? अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा। दोनों मिलकर किसका निर्माण कार्य पूरा किया? सिंथेटिक अपर्चर रडार का निर्माण कार्य पूरा कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, The Delhi government presented a six, 69,000 crore budget themed on patriotism for financial year 2021-22. Delhi सरकार ने 2021-22 के लिए देशभक्ति की विषय वस्तु के साथ देशभक्ति की विषय वस्तु के साथ 69,000 करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। कितने थाउजेंड करोड़ का? क्वेश्चन आता है 69,000 करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। किस वर्ष के लिए? तो 2021-22 वर्ष के लिए। किस सरकार ने पेश किया? तो दिल्ली सरकार ने पेश किया। किस लिए? देशभक्ति की विषय वस्तु के लिए 69,000 करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Engineering firm JMC Projects has bagged constructions order worth Rs 1000 crore from Maldives. Rs 1000 crore from Maldives Fahi Diriullum Corporation. Engineering company JMC Projects को इंजीनियरिंग कंपनी जेएमसी प्रोजेक्ट्स को मालदीव की फाही धिरुल्लन कॉरपोरेशन से एक हजार करोड़ रुपए का निर्माण कार्य का ऑर्डर प्राप्त हुआ है। कौन सी कंपनी है? तो इंजीनियरिंग कंपनी है जेएमसी प्रोजेक्ट्स को। कहाँ का? तो मालदीव का। फाही ध्रिउल्लन कॉरपोरेशन से कितने? एक हजार करोड़ रुपए का निर्माण कार्य का ऑर्डर प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Inox Wind has signed binding agreement with Integrum Energy Infrastructure for 92 megawatt of wind power projects. Inox Wind ने इंटेग्रम एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ, इनॉक्स विंड ने इंटेग्रम एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ 92 मेगावाट पवन ऊर्जा परियोजना के लिए बाध्यकारी समझौता किया है। किसने किया है? इनॉक्स विंड ने किया है। किसने के साथ? इंटेग्रम एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ। कितने मेगावाट का? तो 92 मेगावाट पवन ऊर्जा का बाध्यकारी समझौता किया है। यानी इनॉक्स विंड ने इंटेग्राम एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ 92 मेगावाट पवन ऊर्जा परियोजना के लिए बाध्यकारी समझौता किया है। कितने का मेगावाट? 92 मेगावाट का। कौन सी ऊर्जा के लिए? पवन ऊर्जा के लिए। किस कंपनी ने किया? इनॉक्स विंड ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, around 25 million new jobs will be created by the Indian retail sector by 2030 as per Retail 4.0 report released by NASSCOM in partnership with Technopak. Technopak की साझेदारी में नैसकॉम द्वारा जारी रिटेल 4.0 रिपोर्ट के अनुसार भारतीय खुदरा क्षेत्र में 2030 तक 2.5 करोड़ नए रोजगार सृजित होने की संभावना है। इसकी साझेदारी में टेक्नोपैक की साझेदारी में नैसकॉम द्वारा जारी रिटेल 4.0, एक नैसकॉम कंपनी, उसने रिटेल, एक रिटेल 4.0 रिपोर्ट जारी की है, जिसके अनुसार 2030 तक खुदरा क्षेत्र में कम से कम 2.5 करोड़ रोजगार नए सृजित होने की संभावना है।
सेवेंटीन क्वेश्चन है हमारा, nine womens including PepsiCo chief executive Indra Nooyi, former first lady Michelle Obama and soccer star Mia Hamm have been chosen for the 2020 National Women's Hall of Fame. PepsiCo की पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष इंदिरा नूई, पूर्व प्रथम महिला मिशेल ओबामा और फुटबॉल स्टार मिया हम समेत नौ महिलाओं को 2021 राष्ट्रीय महिला हॉल ऑफ फेम के लिए चुना गया है। नौ महिलाओं को पेप्सिको की पूर्व कार्य कार्यकारी अध्यक्ष कौन है? इंदिरा नूई। और दूसरी पूर्व प्रथम कौन है महिला? मिशेल ओबामा। और फुटबॉलर हैं स्टार मिया हम। इनके साथ नौ और महिलाओं को 2021 राष्ट्रीय महिला हॉल ऑफ फेम के लिए चुना गया है। हॉल ऑफ लिस्ट होती है 2021 की, उसमें इन महिलाओं का नाम है जिसके लिए इनको हॉल ऑफ फेम के लिए चुना गया है। कौन है? पूर्व पेप्सिको के पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष इंदिरा नूई, पूर्व प्रथम महिला मिशेल ओबामा और फुटबॉल स्टार मिया हम। इनको सबको, इन नौ महिलाओं, इनके समेत नौ महिलाओं को और चुना गया है किसके लिए? हॉल ऑफ फेम के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the Madhya Pradesh government's public relations department has launched a fact, fact check portal aimed at curbing misinformation and making right information available to the public. Madhya Pradesh सरकार के जनसंपर्क विभाग ने गलत और भ्रामक, गलत और भ्रामक सूचनाओं पर अंकुश लगाने और जनता को सही जानकारी उपलब्ध कराने के लिए फैक्ट चेक पोर्टल शुरू किया है। मध्य प्रदेश सरकार ने के जनसंपर्क विभाग ने गलत एवं भ्रामक सूचनाओं पर अंकुश लगाने और जनता को सही जानकारी उपलब्ध कराने के लिए फैक्ट चेक पोर्टल शुरू किया है। मध्य प्रदेश सरकार के जनसंपर्क विभाग ने गलत एवं भ्रामक सूचनाओं पर अंकुश लगाने और जनता को सही जानकारी उपलब्ध कराने के लिए फैक्ट चेक पोर्टल शुरू किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Koneru Humpy, the rising world chess champion in the paid format, was won the second BBC Indian Sportswoman of the Year award. Rapid प्रारूप की मौजूदा विश्व शतरंज चैंपियन कोनेरू हम्पी को, रैपिड प्रारूप की मौजूदा विश्व शतरंज चैंपियन कोनेरू हम्पी को दूसरा Indian sports women of the year award दिया गया है। कौन सा अवार्ड दिया गया? दूसरा Indian sports women award of the year award दिया गया। किसको दिया गया है? विश्व शतरंज चैंपियन कोनेरू हम्पी को। ये क्या है? रैपिड प्रारूप की मौजूदा विश्व शतरंज चैंपियनशिप है, चैंपियन है कोनेरू हम्पी। इनको कौन सा अवार्ड दिया है? दूसरा Indian sports women of the year award दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सीजन्ड अतनु दास और Tarundeep Rai among men and Deepika Kumari in the women's section will headline the Indian recurve archery contingent during this year this year's Tokyo Olympics. अनुभवी तीरंदाज अतनु दास और तरुणदीप राय इस साल टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय रिकर्व तीरंदाजी दल के पुरुष वर्ग में, जबकि दीपिका कुमारी महिला वर्ग में शामिल होंगी। अनुभवी तीरंदाज कौन है? अतुल दास और तरुणदीप रॉय। ये क्या है? पुरुष वर्ग के लिए हैं। इनका कहाँ सिलेक्शन हुआ? टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय रिकर्व तीरंदाजी दल के पुरुष वर्ग में इनका हुआ है, जबकि महिला में किसका हुआ है? दीपिका कुमारी का हुआ है, शामिल किया गया है इनको। पुरुष वर्ग में कौन से दो नाम है? एक नाम है अनुभवी तीरंदाज अतुल दास और तरुणदीप रॉय, और महिला वर्ग में कौन है? दीपिका कुमारी। ये किसके लिए चुना गया? टोक्यो ओलंपिक के लिए भारतीय रिजर्व रिकवरी तीरंदाजी दल के, के लिए इनको चुना गया है। आज के लिए बस इतना ही। इसके आगे क्वेश्चंस के बारे में नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अगर आपको स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो हमारे चैनल वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो कैसी लगी इस पर करके आप हमको बता सकते हैं। अगर आपको और क्वेश्चंस की जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और कोशिश करिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की। तो current affairs के बारे में नॉलेज कहाँ से मिलती है किसी को नहीं पता है, तो इस वीडियो के माध्यम से आपको current affairs के बारे में जानकारी मिल सकती है। और क्वेश्चंस के बारे में हम आगे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो इसलिए प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए कि वीडियो कैसा लगा, और वीडियो में अगर कुछ कुछ क्वेश्चन हो तो वीडियो में आप कमेंट कर सकते हैं। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you class, good bye, जय हिंद।